So hello guys welcome back to my another video मेरा नाम है रोहन और आप देख रहे हो Techy R. और गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vivo के upcoming smartphone Vivo V21e के बारे में। जैसे पहले Vivo V20 SE आता था, वैसे अब उसकी जगह लेने बहुत जल्द इंडियन मार्केट में आने वाला है Vivo V21e। बात करेंगे गाइज इसकी स्पेसिफिकेशन पर, इसकी प्राइसिंग क्या होने वाली है, इसकी launching date और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो vivo बार बार रिपीट कर रहा है और बहुत जल्द vivo को इन चीज़ों को सॉल्व भी करना चाहिए। सो, शुरू करते हैं वीडियो को, बट उससे पहले अगर चैनल पर नए आए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस तरह की लेटेस्ट एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। सो गाइज शुरू कर लेते हैं इसके डिज़ाइन एंड बिल्ड से। सो डिज़ाइन एंड बिल्ड के मामले में गाइज ये ऑलमोस्ट Vivo V21 जैसा ही है, और अगर अभी तक आप लोगों ने V21 वाली वीडियो नहीं देखी है सो जल्दी से जाके वो वीडियो भी देख लेना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आई बटन में भी लिंक मिल जाएगा, बट ये वीडियो देखने के बाद ही जाना। सो गाइज वापस आते हैं इस फोन पर। सो जैसा मैं बता रहा था, इसका design and build almost Vivo V21 जैसा ही है। बैक साइड पर गाइज आपको वही एंटी फिंगरप्रिंट ग्लास मिल जाएगा, जो कि फ़ोन को काफ़ी बढ़िया लुक भी देता है। उसके अलावा गाइज फ्रंट साइड पर आपको यहाँ पर स्कॉट एक्सटेंशन की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। बात करें गाइज फिजिकल ओवरव्यू की, सो गाइज यहाँ पर आपको नीचे की साइड में टाइप सी चार्जिंग बोर्ड भी मिल जाएगा, सिंगल स्पीकर भी है। उसके अलावा गाइज इसमें 3.5 mm हेडफोन जैक भी मिल जाएगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ ये फोन आ जाएगा। बैक साइड पर dual camera and front side पर आपको छोटी सी वाटर ड्रॉप नोच मिल जाएगी। गाइज बात कर लेते हैं अब इसकी डिस्प्ले की, तो यहाँ पर इस बार आपको मिलती है 6.44 इंचेस की एक super AMOLED display full H D plus resolution के साथ में। 60 हर्ट्ज का ही यहाँ पर रिफ्रेश रेट मिलेगा, 120 हर्ट्ज का ही आपको यहाँ पर टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। एंड यहाँ पर गाइज आपको मिलता है 409 PPI। उसके अलावा गाइज 800 निट्स की आपको इसमें पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। अब गाइज ठीक है, यहाँ पर अगर हमें रिफ्रेश रेट ज़्यादा नहीं मिलता, बट यहाँ पर हमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक अच्छी बात है और इस प्राइस पॉइंट पर ये डिस्प्ले मिलनी भी चाहिए थी। So guys display and design से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, हालांकि वो वाटर ड्रॉप नोच आज की डेट में थोड़ी आउटडेटेड लगती है, अच्छी नहीं लगती है, बट फिर भी vivo को ये चीज़ समझनी चाहिए, सुधारनी चाहिए। बट फिर भी आप लोगों को ये चीज़ कैसी लगती है नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, मेरे अकॉर्डिंगली यहाँ पर अब आपको पंच होल कैमरा मिलना चाहिए। बाकी आप लोगों को ये चीज़ एक्सेप्टेबल है या नहीं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता कर जाना। उसके बाद गाइस बात कर लेते हैं इसके कैमरास की। सो यहाँ पर बैक साइड पर आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। यहाँ पर गाइस अच्छी बात ये होती है कि vivo ने वो दो दो मेगापिक्सल वाले कैमरास को हटा दिया है। जिन कैमरास का एक्चुअल में काम है वही कैमरास आपको दिए गए हैं। 64 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मेन कैमरा दिया गया है, देन 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड एंगल मिलता है। अब गाइस बात करें मैक्रो लेंस की, सो इस वाइड एंगल में ही आपको मैक्रो लेंस भी मिल जाता है और यहीं पर आपको डेप्थ कैमरा भी मिल जाएगा। मतलब कैमरा अलग से नहीं दिया गया, बट यहीं पर आपको वर्किंग उसकी मिल जाती है। जैसे गाइस थोड़े टाइम पहले कंपनीज कैमरास के पीछे ही पागल हो गई थी, कैमरास का ही ट्रेंड था, 3 कैमरास, 4 कैमरास, वो कैमरास वर्किंग से ज़्यादा शो ऑफ के काम आते थे।
सो, यहाँ पर vivo ने ये चीज़ अच्छी की है कि जो से कैमरास की ज़रूरत है सिर्फ वही रखा गया है, ज़्यादा कचरा नहीं फैलाया गया है इस बार। सो ये चीज़ ज़रूर से vivo ने अच्छी की है। उसके अलावा गाइस बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरा की। सो यहाँ पर आपको मिल जाता है 32 मेगापिक्सल का front camera with water drop notch. So vivo का कैमरा कैसा होता है आई थिंक मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। सो कैमरा से आपको कोई कंप्लेंट नहीं होगी, बट यहाँ पर एक छोटी सी कंप्लेंट ये है कि बैक कैमरा से आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। यहाँ पर आप 1080p पर ही रिकॉर्डिंग कर सकते हो 30 FPS पर, क्योंकि इस फ़ोन में जो प्रोसेसर दिया गया है वो गाइस 4K वीडियो रिकॉर्डिंग को सपोर्ट नहीं करता है। प्रोसेसर कौन सा है आगे बताएंगे, प्राइसिंग क्या है वो भी आगे बताएंगे। सो, इन चीज़ों का बहुत इफेक्ट पड़ेगा इस फ़ोन पर। सो गाइज अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी एंड चार्जिंग की। सो गाइज यहाँ पर आपको दी गई है 4000 थाउजेंड एम एच की बैटरी विद 44 वॉट के फास्ट चार्जर के साथ में। सो गाइज अगर तो आप नॉर्मल यूज़र हो, नॉर्मल डेली के वर्क करते हो, फिर तो 4000 थाउजेंड एम एच बैटरी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगी। बट अगर आप गेमिंग करते हो या अगर आप हैवी यूज़र हो, वैसे भी पूरा दिन इंटरनेट आप यूज़ करते हो, फिर गाइज आपको यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, आपको फ़ोन को एक बार फिर से चार्ज लगाना पड़ सकता है। सो इस बात को ज़रूर से ध्यान में रखना। उसके अलावा गाइज बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की। सो यहाँ पर आपको दिया गया है मीडियाटेक डायमेंसिटी 700। जी हाँ गाइज, इस फ़ोन की जो प्राइसिंग है वो एक्सपेक्ट की जा रही है नियर अबाउट 25,000, बट यहाँ पर प्रोसेसर आपको मिलता है डायमेंसिटी 700। 5G प्रोसेसर है, बट 5G की दुनिया में गाइज ये एक एंट्री लेवल प्रोसेसर है, मतलब अब तक का सबसे सस्ता 5G प्रोसेसर मैं इसे कहूँगा, क्योंकि अब तक का जो सबसे सस्ता 5G फ़ोन है उसमें हमें प्रोसेसर मिलता है। जैसे Realme एंड Poco में इनके जो स्टार्टिंग फ़ोन्स हैं 14,000 की रेंज में 5G वाले जो अब तक के सबसे सस्ते 5G फ़ोन्स हैं उनमें हमें प्रोसेसर देखने को मिलता है। प्रोसेसर बुरा नहीं है, सेवन एन एम का प्रोसेसर है, हीटिंग इश्यूज कम देगा आपको, उसके अलावा बैटरी कंजम्पशन भी यहाँ पर ये कम करेगा। बट गाइज जो परफॉर्मेंस हमें उस प्राइस पॉइंट पे मिलनी चाहिए वो परफॉर्मेंस हमें इस प्रोसेसर से नहीं मिल सकती। सो, यहाँ पर vivo ने ये चीज़ गलत कर दी। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी यही कहा था, Vivo Y73 वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आई बटन में लिंक है, ज़रूर से वो भी देख लेना। उसमें भी गाइज मैंने यही कहा था कि प्रोसेसर बुरा नहीं है बट ओवर प्राइस है, और सेम चीज़ vivo ने यहाँ पर भी कर दी है। ड्यूअल 5G फ़ोन तो आपको दे दिया बट परफॉर्मेंस के मामले में आपको वो वाली फील नहीं दे पाएगा ये प्रोसेसर जो कि इस प्राइस पॉइंट पर हमें बाकी फ़ोन से मिल जाती है। सो यहाँ पर इस चीज़ को vivo को थोड़ा सुधारना पड़ेगा। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस फ़ोन के बारे में, इस प्रोसेसर के बारे में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब गाइस बात कर लेते हैं इसके वेरिएंट एंड प्राइसिंग की। सो यहाँ पर गाइस आपको मिलता है eight G B RAM with one twenty eight G B internal memory, but यहाँ पर गाइस आपको वर्चुअल रैम का भी सपोर्ट मिलता है थ्री जी बी तक, मतलब इसमें गाइस आप इंजॉय कर पाओगे eleven G B RAM with one twenty eight G B internal memory. और इसमें गाइस आपको मिलती है L P D D R four X की RAM and U F S two point one का स्टोरेज। और इसके साथ गाइस इसका जो प्राइस है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है नियर अबाउट 25,000, बिकॉज अभी vivo ने जो रिसेंटली लॉन्च किया था Y73 वो फोर जी फ़ोन था और उसका प्राइस था 21,000। और vivo का अभी जो एक और फ़ोन चल रहा है V21 5G में, उसका गाइस प्राइस है 30,000।
सो, इस फ़ोन को उन दोनों के सेंटर में ही एक्सपेक्ट किया जा रहा है, मतलब 25,000 तक की रेंज में आपको ये फ़ोन देखने को मिलने वाला है। और उस प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग जो इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस हैं वो गाइज वैल्यू फॉर मनी मैं उन्हें नहीं कहूँगा। सो गाइज बात करें इसकी लॉन्चिंग की तो twenty fourth of June Indian market में ये फ़ोन लॉन्च हो जाएगा और उस दिन हमें इसकी एक्चुअल प्राइसिंग भी पता चल जाएगी। फिलहाल वीडियो में मैंने आपको इसकी एक एक्सपेक्टेड प्राइस ही बताई है, बाकी इसकी एक्चुअल प्राइस क्या रहने वाली है ये भी देखने वाली बात होगी। एंड होपफुली इस चैनल पर आपको इस फ़ोन की एक हैंड्स ऑन वीडियो भी देखने को मिल जाएगी सभी टेस्ट इसके साथ में। सो वो वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। यहाँ पर गाइज आपको डिस्प्ले अच्छी मिल जाती है नो डाउट, बट यहाँ पर रिफ्रेश रेट भी बढ़ाया जा सकता था, बट चलो अगर वो नहीं भी है तो कोई बात नहीं, सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, अच्छी है। बट गाइज पच्चीस हज़ार रुपये खर्च कर भी आपको कैमरा में फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं मिलती, उसके अलावा आपको प्रोसेसर उस लेवल का नहीं मिलता। आफ्टर that यहाँ पर गाइज I don't know आप लोगों को फ़र्क पड़ता है या नहीं, बट यहाँ पर गाइज बैटरी को भी थोड़ा सा इंक्रीज़ किया जा सकता था। I know phone slim बनाना है, बट फिर भी बैटरी अगर थोड़ी सी और इंक्रीज़ कर देते तो थोड़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती। सो गाइज इन सभी चीज़ों को देखते हुए मेरे लिए फ़ोन इस प्राइस पॉइंट पर वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेगा। बाकी आप लोगों की इस फ़ोन के बारे में क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी मेरी तरफ से इस फ़ोन का वेट करना नहीं बनता। सो, आप लोगों को कैसा लगता है ये फ़ोन कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता के जाना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाना। सो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। Thanks for watching.